बच्चे हों या बड़े हों, मीठी बूंदी खाना सभी को पसंद होता है और इसे बनाना भी बहुत आसान होता है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए मीठी बूंदी की recipe शेयर करने जा रही हूँ। मेरे घर पे इसे मोस्टली भगवान जी के प्रसाद के लिए बनाया जाता है। वैसे आप इसे कभी भी बना सकते हैं जब भी आपका कुछ मीठा सा खाने का मन कर रहा है। इसे बनाना बहुत आसान है। हलवाइयों की अगर बात की जाए तो वो इस बूंदी को बनाने के लिए उनके पास बड़ा सा झारा होता है, उसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आज हम इस बूंदी को घर के नॉर्मल छन्नी से बनाने वाले हैं, जिससे हम पूरियाँ तलते हैं और बूंदी बहुत ही अच्छी गोल गोल और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और इस तरह से बूंदी ज़रूर बनाएं। और अगर आज का वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए बिना देरी किए आज के इस मज़ेदार से वीडियो को शुरू करते हैं। मीठी बूंदी या बूंदिया बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बेसन लिया हुआ है। तो ये मैंने 200 ग्राम बेसन लिए हुए हैं, जिसे मैंने छान लिया है। हमेशा ध्यान रखें इस बात का कि आप बेसन को हमेशा छान कर यूज़ करें ताकि इसमें कोई भी बीच में बड़े टुकड़े ना रहें। मैंने यहाँ पे बेसन को एक बोल में डाल दिया है और सबसे पहले हमें इसका बैटर बनाकर तैयार करना है। तो हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करना है और इसका बैटर बनाकर तैयार करना है। एक बार में बहुत सारा पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करना है। और साथ ही में एक बात का और ध्यान रखिए कि जब आप इसे मिक्स करें तो एक ही डायरेक्शन में इसे मिक्स करें ताकि बीच में कोई भी लम्ब्स नहीं पड़ने चाहिए। हमें इसका बैटर बिल्कुल स्मूथ बनाकर तैयार करना है, तभी हमारी बूंदी बहुत ही अच्छी गोल गोल बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा बैटर है वो बिल्कुल स्मूथ बनकर तैयार हो चुका है। बैटर की कंसिस्टेंसी पे बिल्कुल ध्यान रखिए, बैटर बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रहना चाहिए और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रहना चाहिए, वरना बूंदी हमारी अच्छे से गोल गोल नहीं बनेगी। बैटर को मैं दो भागों में बांट दे रही हूँ क्योंकि आज मैं इसे दो रंगों में बना रही हूँ। वैसे अगर आप चाहें तो आप इसे सिंपल भी बना सकते हैं, इससे बूंदी के टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। बूंदी ऐसे भी बहुत यमी लगती है। तो मैंने यहाँ पे बैटर को दो भागों में बांट दिया और अब मैं इनमें फूड कलर्स ऐड कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे येलो फूड कलर ऐड कर दिया है और इसे डाल करके इसमें अच्छी तरह से मिला देंगे। तो ये पहले वाले बैटर को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और जो दूसरा वाला पार्ट है इसमें भी हमें फूड कलर ऐड करना है। तो मेरे पास ना ये रेड चेरी फूड कलर है, तो वो मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप फूड कलर का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं या फिर अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप ज़रा सा हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं रंग के लिए। तो मैंने यहाँ पे दूसरे वाले पार्ट को भी अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। दोनों बैटर हमारे बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। मैं अब क्या कर रही हूँ कि दोनों में एक एक चम्मच मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ। इससे क्या होगा कि जो बूंदी है वो काफ़ी अच्छी क्रिस्पी बनकर तैयार होंगी। और ऑयल डाल देने के बाद बैटर को अच्छी तरह से मिला देना है। और चलिए अब फटाफट से हम बूंदी बनाकर तैयार करते हैं।
तो मैंने यहाँ पे तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल हो चुका है अब हमारा अच्छी तरह से गर्म। हमेशा ध्यान रखें कि बूंदी को तलने के लिए तेल जो है वो हल्का गर्म ही होना चाहिए। और अब मैंने यहाँ पे ये छन्नी लिया हुआ है नॉर्मल सा, जिससे हम पूरियाँ तलते हैं, और इसमें हमें क्या करना है कि बैटर को डाल देना है। आप देख सकते हैं कि जो बूंदी है वो अपने आप ही नीचे गिरने लगी थी, लेकिन आप इसे हल्का सा कुछ इस तरह से हिलाएंगे ना तो आपका जो बूंदी है वो बहुत ही अच्छे तरीके से निकलने लगेगा। एक बार में बहुत सारी बूंदी को बिल्कुल ना तलें, थोड़ा-थोड़ा करके बूंदी को हमें तलना है। बूंदी जब अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगी तो इसे हम निकाल देंगे। अब बिल्कुल इसी तरीके से हमें बाकी बूंदियों को भी फ्राई करना है। तो मैं वापस से यहाँ पर बैटर इसके ऊपर डाल रही हूँ और इसे कुछ इस तरह से ये देखिए निकाल लूँगी। बीच-बीच में आप छन्नी को किसी कपड़े से या फिर टिश्यू पेपर की मदद से उसे आप पोंछते जाएं ताकि जो बूंदी है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से गोल-गोल बन के निकले। तो मैंने यहाँ पे एक पार्ट वाली बूंदी को अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है। बिल्कुल सेम प्रोसेस के साथ जो हमारा रेड फूड कलर वाला है बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसे भी फ्राई करना है। बूंदी को फ्राई कर लेने के बाद अब नेक्स्ट हम बनाने वाले हैं इसके लिए चाशनी। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन में एक कप शुगर ऐड किया हुआ है और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ हाफ कप पानी। थोड़ा सा हम इसमें इलायची ऐड करेंगे, इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और इसे हमें अच्छी तरीके से बॉईल होने देना है ताकि शुगर थोड़ा मेल्ट हो जाए। शुगर जब मेल्ट हो जाएगा इस टाइम पर मैं इसमें थोड़ा सा ये फूड कलर ऐड कर रही हूँ येलो वाला, और इसे डाल करके अच्छी तरह से मिला देंगे। फ्रेंड्स, हमें बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं बनानी है, हमें बस हल्की सी चिपचिपी चाशनी बनाकर तैयार करना है। तो आप बीच-बीच में चाशनी को थोड़ा सा चेक करते रहे, अगर वो हाथों में चिपचिपी सी लग रही है यानी कि चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है, हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारी बूंदी है वो बन करके बिल्कुल तैयार है। सारी बूंदी को मैंने बिल्कुल इसी तरीके से फ्राई कर लिया था। बूंदी बहुत ही अच्छे गोल गोल बनकर तैयार हुए हैं। आप एक बार इस तरह से बनाएंगे ना तो आपके घर पे कोई भी विश्वास नहीं कर पाएंगे कि आपने ऐसे घर पे बनाया है, वो भी बिना किसी झारा और बिना सोडा के इस्तेमाल के। तो दोनों बूंदी को मैंने एक ही में मिक्स कर दिया है। दोनों जब एक साथ मिक्स रहते हैं तो वो बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में। और अब हमें इन्हें डाल देना है चाशनी में। क्योंकि मेरा बूंदी थोड़ा सा ज़्यादा है तो मैं इसे दो बैचेस में डाल करके और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। बूंदी को चाशनी में डाल देने के बाद हमें इसे लगभग 20 से 25 मिनट के लिए इसमें रहने देना है ताकि बूंदी अच्छे तरीके से चाशनी को सोख कर ले। कुल 20 से 25 मिनट के बाद अब जो हमारी बूंदी है वो बिल्कुल बन करके तैयार हो चुकी है। आप भी एक बार इस तरह से बूंदी ज़रूर बनाएं और अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। और जाने से पहले अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही मज़ेदार और यमी रेसिपीज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे आने वाली ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलती हूँ आपसे ऐसी ही किसी दूसरी मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching this video.